हेलो गाइस, आज इसमें हम पढ़ने वाले हैं एक नया चैप्टर जो कि आपका M H I three का है, यूनिट नंबर फर्स्ट है, नाम है इसका सामान्यीकरण। सामान्यीकरण असल में होता क्या है, देखिए छोटी सी टॉपिक है, छोटा सा एक चैप्टर है ये, बहुत ज़्यादा विस्तार से इसको हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन ये गारंटी है कि आप अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपको फिर किताब उठाकर पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे, प्रस्तावना से स्टार्ट करते हैं। देखिए कोई भी क्वेश्चन अगर आप करें तो सबसे पहले प्रस्तावना या फिर भूमिका उसमें ज़रूर लिखें, इससे का, काफ़ी अच्छे इंप्रेशन टीचर के ऊपर पड़ता है। ठीक है, सामान्यीकरण होता क्या है, देखिए इतिहास जो सब्जेक्ट है, कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट इसे बोरियत समझने लग जाते हैं। ठीक है, उनको इस सब्जेक्ट को पढ़ने में मज़ा नहीं आता है, इंटरेस्ट नहीं आता है। तो उसी जो उसी के अध्ययन को रुचिकर बनाने के लिए, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए जो है सामान्यीकरण अपनी भूमिका इस चीज़ में निभाता है। ठीक है, सामान्यीकरण के बिना जो है इतिहास लेखन सिर्फ लिखा हुआ इतिहास है, उसमें बाकी कुछ भी नहीं है। यानी कुछ तथ्य हैं, कुछ घटनाएं हैं, इन सब का बिखरा हुआ इतिहास प्रस्तुत करता है सबके सामने। लेकिन सामान्यीकरण के जरिए क्या होता है कि लेखक जो है केवल लिखा हुआ इतिहास नहीं दिखाता, वो इतिहास को इस तरीके से स्टूडेंट के सामने रखता है कि उनमें उनको इंटरेस्ट आने लग जाता है। स्टूडेंट को सामान्यीकरण के जरिए किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने में इंटरेस्ट आने लग जाता है। ठीक है, ये वैसे सामान्यीकरण हम हिस्ट्री में ही पढ़ते हैं, बाकी विषय में सामान्यीकरण नहीं आता। ठीक है, तो कहने का मतलब यह है कि किसी भी विषय का अध्ययन अगर हम करते हैं तो उसके विस्तार को समझने, विस्तार से समझने के लिए, ठीक है, या फिर उसमें इंटरेस्टिंग लेके उसे समझने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सिर्फ सब्जेक्ट को पढ़ना ही काम नहीं है, मतलब सब्जेक्ट को पढ़ने से काम नहीं होगा, उसमें इंटरेस्ट भी आना चाहिए स्टूडेंट को पढ़ने में। ठीक है, यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ पे उन्होंने एग्जाम्पल दिया है मिस्र के पिरामिड का। मिस्र के पिरामिड में जैसे कि आप सभी को पता है, वहाँ पे शवों को सुरक्षित रखने के लिए मिस्र के पिरामिड का निर्माण किया गया था। ठीक है, ये क्या है, ये तथ्य है, ये बात एक तथ्य है, यानी इसका हमें मिलता है क्योंकि मिस्र के पिरामिड भी हमें मिलते हैं, साथ में उसके अंदर शव भी हमें मिलते हैं, यानी कि डेड बॉडी। ठीक है, ये एक तथ्य है। लेकिन सामान्यीकरण के माध्यम से इसको अगर हम देखें तो इतिहासकार इसे थोड़े रुचिकर ढंग से दिखाते हैं। कैसे कि उन्होंने बताया कि मृत्यु के बाद भी जीवन को लेके मिस्र के जो पिरामिड के मिस्र के जो लोग थे उनकी ये दृढ़ मान्यता हुआ करती थी कि मृत्यु के बाद भी जीवन है। ये मिस्र के लोगों का कहना था, उनकी काफ़ी ज़्यादा दृढ़ मतलब मजबूत होता है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा उनकी मजबूत मान्यता थी इस चीज़ को लेके।
जबकि कुछ लोग यह मानते हैं कि मृत्यु के बाद शरीर नष्ट हो जाता है, ये आम बात है। जैसे कि हर कोई मानता है कि जैसे कि मृत्यु के बाद शरीर नष्ट हो जाता है, जला दिया, दफना दिया जाता है, जो भी है हर धर्म के अनुसार अलग अलग होता है, ठीक है। और आत्मा जीवित रहती है, ये हर किसी का मानना है कि आत्मा जीवित रहती है। लेकिन जो मिस्र के निवासी हैं उनका कहना था कि शरीर और आत्मा दोनों ही जीवित रहती है, ठीक है। इसलिए वो क्या काम करते थे कि शरीर पे एक लेप लगाते थे, मट्टी वगैरह कुछ चीज़ें बना होता था, ठीक है, लेप लगाते थे और बाद में वो डेड बॉडी को जो है पहले लकड़ी के बक्से में रखते थे और उसके बाद वो उस बक्से को जो है पत्थर के ताबूत में डालकर उसके बाद में पिरामिड में उसको रख देते थे। साथ ही जो डेड बॉडी होती थी उस व्यक्ति के आसपास जो है उसकी पसंद के सामान रख दिए जाते थे। क्यों? क्योंकि मिस्र के लोगों का मानना ये था कि व्यक्ति जो है कभी मरता नहीं है, ठीक है, अगर वो मर भी गया उसके बाद भी वो जीवित है, इसलिए उसके पसंदीदा चीज़ें उसके आसपास रख दी जाती थी। तो ये हो गया इसमें सामान्यकरण कि उसको मतलब थोड़े इंटरेस्टिंग तरीके से उसको देखा गया, ठीक है, इसको हम सामान्यकरण कहते हैं। इसी प्रकार हम मिट्टी के बर्तन की बात करें तो मिट्टी के बर्तन की मौजूदगी हमें बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि मिट्टी के बर्तन के मौजूदगी से हमें पता चलता है। एक तो ये होगा कि मिट्टी के बर्तन मिलना ये क्या है, ये तथ्य है या फिर प्रमाण है, सबूत है, ठीक है। लेकिन सामान्यकरण इस तथ्य को किस तरह प्रस्तुत करता है कि उस समय के लोग किस तरीके से यूज़ करते होंगे, यानी कि अपने आप ही दिमाग के अंदर सवाल को उत्पन्न करना, ये हम सामान्यकरण कह सकते हैं, ठीक है। जैसे कि जो बड़े बर्तन होते थे उनका क्या यूज़ होता था, किस चीज़ के बने होते थे, छोटे बर्तन थे उनका क्या यूज़ होता था। तो इन्होंने बताया है कि यहाँ पे जो है बड़े बर्तन को अनाज संरक्षित करने के लिए रखा जाता था, गेहूं जो था, ताकि उसको स्टोर किया जा सके और आने वाली फसल में बीज के रूप में काम में लाया जा सके, ठीक है। इसलिए जो है वहाँ पे अनाज को स्टोर किया जाता था बड़े बर्तनों में। ये क्या है, ये एक सामान्यकरण है। इतिहास जो है तथ्य के संग्रह को जो है एक साथ करता है, एक स्थान पर उनको रख देता है इतिहासकार जो है, ठीक है। लेकिन उसमें तमाम पहलू होते हैं और इन सब का मतलब अच्छे तरीके से विस्तार से उनका अध्ययन किया जाता है और उसकी व्याख्या की जाती है, ठीक है। जैसे कि आप सबको पता ही है, कई बार ऐसा होता है उसकी व्याख्या ना करते, अगर हम उस किसी भी चीज़ के ले लीजिए आप, अगर हम उसकी व्याख्या ना करें तो किसी भी घटना को समझ पाना काफ़ी कठिन हो जाता है हमारे लिए, ठीक है। ऐसे में उसमें कोई तथ्य अगर नहीं हुआ तो उसका कोई अर्थ भी नहीं निकलेगा और ना ही उसको पढ़ने में किसी का कोई प्रभाव होगा, यानी कि सब्जेक्ट भी वही चलता है जिसमें व्यक्ति का इंटरेस्ट हो। आज हम इतिहास पढ़ रहे हैं तो इसलिए है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे लोगों का इंटरेस्ट है अपने हिस्ट्री लिए, अपने इंटरेस्ट की वजह से, ठीक है। इतिहासकार का कार्य जो क्या होता है, इतिहासकार कौन होता है, जो कि चीज़ों को खोजता है, पता लगाता है, ठीक है, इतिहास का अध्ययन करता है जो।
इतिहासकार का कार्य अतीत की घटनाओं को एकत्रित करके, यानी कि अतीत की जो भी घटना है उनको एक जगह जुटा के साथ साथ में उनकी सत्यता को पहचानना है कि वो सच बात क्या है और उसकी वैधता क्या है, उसकी वैधता को परखने का कार्य इतिहासकार करता है। वो जो है अपने तर्क के आधार पर उन तथ्यों का विस्तार में सामान्यीकरण के लिए भी जरूरी हो जाता है। ठीक है, यानी कि सामान्यीकरण उसमें वो कर रहा होता है। मान लीजिए अगर एक पेन मिला है जो कि बहुत पहले का है, प्राचीन काल का है, ठीक है, तो वो इतिहासकार उसे तर्क के आधार पे, सत्य के आधार पे देखेगा और सोचेगा, उसके ऊपर अध्ययन करेगा। कई बार अध्ययन गलत भी होते हैं, स्रोत गलत भी निकल जाते हैं, लेकिन अध्ययन करने के बाद ही हमें कुछ पता चल सकता है कि यहाँ पे क्या स्थिति रही होगी। ठीक है, इसी को ही सामान्यीकरण कहते हैं, यानी कि सोचना, समझना और उसकी सच्चाई तक जाना तर्क के आधार पे। ऐसे नहीं कि मतलब हमने कि इमेजिनेशन करके बना दिया, वो नहीं होता। ठीक है, उसको हम सामान्यीकरण नहीं कहते हैं। सामान्यीकरण होता है जो कि असलियत में होता है और लगता है कि चीज़ हाँ वाकई में ही इस तरह से होती होगी और वो सिद्ध हो जाती है। वैसे सिद्ध पूरी तरह से नहीं भी होती है कई बार सामान्यीकरण में, लेकिन वो सिद्ध मानी जाती है। ठीक है, अब देखिए सामान्यीकरण के तरीके से क्या होता है। जब कोई भी इतिहास है उसको क्रमिक रूप से लगाना, क्रमबद्ध तरीके से प्रयोग कर, ठीक है, तो इस तरह से क्या होता है कि हम हमें पता चलता है कि डेट, तारीख कि कौन से समय तक ये रहा होगा, कौन सा टाइम पीरियड इसका रहा होगा। तो इस चीज़ से क्या होता है कि अध्ययन में रुचि बढ़ने लग जाती है। तो इंटरेस्ट, यानी कि इंटरेस्ट इसमें बहुत बड़ा वर्ड है। ठीक है, यहाँ पर व्यक्ति का इंटरेस्ट बढ़ने लग जाता है। और ऐसे ही जब हम किसी काल को अनेक खंडों में विभाजित कर देते हैं तो उनके बीच में समानता और विषमता दोनों को देखना पड़ता है, यानी कि उसके पॉजिटिव पॉइंट या फिर नेगेटिव पॉइंट दोनों को देखने के बाद जब निष्कर्ष पर पहुंचते हैं तो हम उसे सामान्यीकरण कहते हैं। ठीक है, उदाहरण के लिए बताया गया है यहाँ पे कि किस किस चीज़ का सामान्यीकरण हो सकता है। जैसे कि देखिए, किसी शासक के संबंध में उसकी जाति हो सकती है, या फिर काल हो सकता है, या फिर धर्म हो सकता है, या फिर राजनीतिक हो सकती है। आर्थिक स्थिति का वर्णन करना ही सामान्यीकरण कहलाता है। सिर्फ इतना ही नहीं है, यहाँ पे हम कुछ परिभाषा और देते हैं, जैसे कि मार्क ब्लॉक का कहना है कि यह प्रक्रिया जो है, यह प्रक्रिया के बीच उदाहरण प्रस्तुत करने वाला संबंध है, क्योंकि उदाहरण के हिसाब से ही स्टूडेंट या फिर कोई और इसको अच्छे से विस्तार से समझ सकता है। यह मोटिवेशनल या प्रभाव बनाने के लिए प्रयासों का परिणाम है, चीज़ों को मोटिवेट ही करता है एक तरीके से। ठीक है, मोटे तौर पर हम सामान्यीकरण वो साधन है, हम कह सकते हैं कि सामान्यीकरण वो साधन है जिसके जरिए इतिहासकार अपनी सामग्री जो उसका मटेरियल है उसको पहले समझते हैं, खुद अपने तथ्यों को खुद समझते हैं अच्छे तरीके से, फिर अपने तथ्य के हिसाब से जो है अपनी समझ को वो दूसरों तक पहुंचाते हैं। ठीक है, और यह सभी कार्य सामान्यीकरण की मदद से होता है। अब बात आती है कि सामान्यीकरण कितनी श्रेणियों में बांट सकता है। सामान्यीकरण को हम तीन श्रेणियों में बांट सकते हैं। पहला होता है निम्न स्तरीय, दूसरा होता है मध्य स्तरीय और तीसरा होता है व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण। तो देखिए, निम्न स्तरीय सामान्यीकरण क्या होता है, जो कि छोटे स्तर पर होता है, यानी कि यहाँ पे हम अध्ययन की बात कर रहे हैं। ठीक है, जब हम किसी तथ्य या किसी भी घटना को किसी विशेष कालखंड में डाल देते हैं, मान लीजिए हमें कोई चीज़ पता लगती है और हम देखते हैं, उसका अध्ययन करते हैं, लेकिन हमें उसका टाइम पीरियड नहीं पता, लेकिन फिर भी हमें अध्ययन करने के बाद तथ्यों के आधार पर सब चीज़ जाँच पड़ताल करने के बाद हम उसे एक कालखंड में, एक तिथि में डाल देते हैं कि ये इस टाइम पीरियड के बीच में रहा होगा, ठीक है, तो उसे निम्न स्तरीय सामान्यीकरण कहा जाता है। उदाहरण के लिए किसी तथ्य को जो है आर्थिक कहना, ठीक है, किसी व्यक्ति को उसकी जाति के ऊपर देखना या फिर धर्म के ऊपर देखना या किसी भी क्षेत्र से जोड़ के देखना आदि, ठीक है, ये होता है निम्न स्तरीय सामान्यीकरण। फिर आता है मध्य स्तरीय सामान्यीकरण। मध्य स्तरीय क्या होता है? जब इतिहासकार किसी विशेष व्यक्ति, कोई स्पेशल व्यक्ति है, उसका अध्ययन करता है या व्यक्ति के व्यक्तित्व का अध्ययन करता है कि मतलब हमने ये तो पता लगा लिया व्यक्ति था, उसका व्यक्तित्व कैसा था उसके पता लगाना, या फिर उसके काल के आसपास के पीछे की कड़ियों को जोड़ना, यानी कि उसके बाद में क्या रहा होगा, उस व्यक्ति के पहले क्या रहा होगा, उनकी जोड़ने का प्रयास कर रहा होता है, तो उसे मध्य स्तरीय सामान्यीकरण कहते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पे बताया गया है, जैसे उन्नीस सौ सत्ताईस से लेकर सैंतीस के बीच में पंजाब में किसान आंदोलन रहा, ठीक है, और साथ साथ ही इतिहासकार क्या करता है कि इसके आगे और पीछे के संबंध की कड़ियों को जोड़ के देखता है, जैसे कि उन्नीस सौ छब्बीस में क्या रहा होगा, पच्चीस में क्या रहा होगा, अड़तीस में, चालीस में क्या रहा होगा, ठीक है, इस तरीके से। तीसरा आता है व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण। <coughs> व्यापक स्तरीय सामान्यीकरण में सीधा तौर पे ये होता है कि उसका जो अध्ययन किया जाता है वो बड़े स्तर पे किया जाता है, ठीक है, और उसमें अध्ययन डबल बार भी किया जाता है कई बार। कहने का मतलब ये है, मैं आपको अब अच्छे से समझा देता हूँ। इतिहासकार जब किसी पूरे युग में, ठीक है, पूरे युग की बात हो रही है या फिर समाज में, उसके आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक या फिर परिस्थिति सूत्रों का अध्ययन करने का प्रयत्न करते हैं या प्रयास करते हैं। इतिहासकार जब किसी विषय का अध्ययन कर रहे होते हैं तब वो इन सभी सूत्रों का इस्तेमाल कर रहा होता है। कौन से? राष्ट्रव्यापी, समाजव्यापी और यहाँ तक कि विश्वव्यापी, ठीक है, और ये सारे व्यापक स्तर के अंदर ही आते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान देना। राष्ट्रव्यापी मतलब राष्ट्र के स्तर पे, समाजव्यापी भी समाज के स्तर पे, ठीक है, और विश्वव्यापी पूरा वर्ल्ड के स्तर पे उसके दृश्य को समझने का प्रयास कर रहा होता है। तो बाद में वो उन सबके ही सम्मुख लाता है, सामने उसको लाता है। यानी कि कई बार जब वह सीमित विषयों का अध्ययन करता है तो व्यापक सामान्यीकरण उसके दिमाग में होता है। सीमित मतलब किसी छोटे से क्षेत्र पे ही, ठीक है। समाज के संपूर्ण पहलुओं का या किसी सीमित विषयों के पश्चात भी उसका राष्ट्रवादी या विश्वव्यापी स्तर पर अध्ययन करते हैं तो उसे व्यापक सामान्यीकरण कहते हैं। ऐसे ही यहाँ पे कार्ल मार्क्स ने साम्यवाद की विचारधारा जैसे सामने रखी है, जैसा सभी को पता है कार्ल मार्क्स ने साम्यवाद की विचारधारा को सबके सामने रखा है। तो ऐसे ही उन्होंने अपनी पुस्तक है जिसका नाम है दास कैपिटल, उसमें उन्होंने बताया है कि सर्वहारा वर्ग के बारे में बताया है, ठीक है, सर्वहारा वर्ग के हित की बात करता है, ठीक है, कार्ल मार्क्स।
और ये जो है एक व्यापक सामान्यकरण का उदाहरण है, ठीक है। ये एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाने के लिए बताया गया है। व्यापक सामान्यकरण करने वाले कुछ इतिहासकार और समाजशास्त्री भी हैं, ठीक है, जिनमें देखिए कार्ल मार्क्स, मैक्स वेबर और मार्क ब्लॉक आदि हैं। साथ ही भारत में जो है मुख्य रूप से जो है वो है D D Kosambi, R S Sharma आदि प्रमुख हैं, ठीक है। वैसे ये थोड़े बहुत नाम आप लिख देंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा। और डी डी कोसाम्बी और आर एस शर्मा तो ऐसे हैं जो कि आपके एम एच I five में भी आपने पढ़े हुए हैं पहले, तो आपको नाम याद अच्छे से रहेगा। आगे चलते हैं तो देखिए यहाँ पे सामान्यकरण का एक पहलू ये भी है कि एक घटना का जो है तुलनात्मक अध्ययन किसी दूसरी घटना के साथ किया जाए तो उसको समझने में काफ़ी सुविधा हो जाती है। जैसे मान लीजिए कोई दो लड़ाई थी आपस में, उनको कंपेयर कर दिया जाता है तो उससे भी समझने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाती है कि उस लड़ाई में इस तरह से रहा होगा तो शायद उस वाली में भी ऐसा रहा होगा, ठीक है। कहने का मतलब ये है। लेकिन कई इतिहासकार जो है सामान्यकरण को इस तरीके से प्रस्तुत करते हैं कि वो मानते हैं कि बिल्कुल ये सिद्ध हो चुका है, ये बिल्कुल स्पष्ट हो चुका है, लेकिन ये चीज़ गलत है इसमें, ठीक है। सामान्यकरण करते समय जो है हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि वह एक तो अतार्किक ना हो, बिना तर्क के आधार पर ना हो, ठीक है। दूसरा है कि वो अस्पष्ट ना हो, वो गलत ना हो, वो सही ही होना चाहिए और वो आपके हिसाब से नहीं, सबके समाज के हिसाब से या सबके हिसाब से सही होना चाहिए, ठीक है। सामान्यकरण का एक और दिलचस्प पहलू ये भी है कि सामान्यकरण कभी कभी दो घटनाओं के अंतर की अनदेखी करके भी सामान्यकरण के जरिए उन्हें एक जैसा बताने की चेष्टा करता है। ये इसका नेगेटिव पॉइंट है, ठीक है। अब बात आती है कि सामान्यकरण की ज़रूरत क्यों होती है, उसकी अनिवार्यता क्यों है। देखिए सामान्यकरण से जो है बचा नहीं जा सकता है, ठीक है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति है अगर वो किसी भी चीज़ का अध्ययन कर रहा है तो उसके बारे में सोच रहा है, समझ रहा है और वो उसके पीछे का राज जानने की पता कर रहा है, कोशिश कर रहा है कि इसके पीछे का राज क्या है। तो ये असल मायने में यही चीज़ है सामान्यकरण, ठीक है। और साथ साथ में ये भी कहा जा सकता है कि सामान्यकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा अस्त व्यस्त तथ्यों को व्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत करने में मदद मिलती है। वैसे ये लाइन हम पहले बोल चुके हैं, यानी कि वो बिखरा हुआ इतिहास जो है सामान्यकरण जो है उसको एकजुट करने में हेल्प करता है, बिखरे हुए इतिहास को या फिर किसी भी अध्ययन को, ठीक है। इससे जो है इतिहासकार को नए तथ्य खोजने में मदद मिलती है, निष्कर्ष निकालने में मदद मिलती है, उसके परिणाम और उसके प्रभाव के बारे में गहराई से सोचने में मदद मिलती है। सामान्यकरण इतिहास को नए तथ्यों और स्रोतों को खोजने के लिए भी प्रेरित करते हैं। सामान्यकरण के कारण ही जो है इतिहास के विषयों पर नई खोज संभव हो चुक सकती है, ठीक है। ऐसे यहाँ पे दूसरा पॉइंट आता है इसका, इतिहासकार जो है पुराने लेखकों का समर्थन करके या फिर उनमें खंडन करके, ठीक है, उसके सपोर्ट में भी है लेकिन उसके फेवर में नहीं भी है, इन दोनों चीज़ को देखते हुए अपना विचार प्रस्तुत करता है।
लेकिन इतिहासकार कभी-कभी अपने विवेक के आधार पर भी सामान्यकरण करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा कला, शिक्षा, परिवार, जाति, धर्म, राजनीतिक या फिर राजनीति, ठीक है, ये आदि अनेक ऐसे विषय हैं जो कि सामान्यकरण के स्रोत हैं, यानी कि सोर्स हैं। तथ्य सामने होने पर स्वयं ही सवाल कब, कहाँ, क्यों और कैसे को लेकर पैदा होते हैं। ऐसे में जो है तार्किक ढंग से अनेक चीज़ों का समाधान करने का प्रयास किया जाता है। अब आता है सामान्यकरण की आपत्तियाँ, इसकी बुराई क्या है। तो देखिए कुछ इतिहासकार हैं, उनका मानना है कि सामान्यकरण को तथ्य से परे रखना चाहिए, कि तथ्य अलग चीज़ है, सामान्यकरण अलग चीज़ है। कुछ इतिहासकारों का ये कहना है, परंतु ये चीज़ संभव नहीं है क्योंकि सामान्यकरण ही तथ्य को तथ्य बनाता है। ठीक है, ये काफ़ी बड़ा पॉइंट है इसमें। सामान्यकरण को लेकर जो है काफ़ी जो आलोचक हैं उनका ये भी कहना है कि इसमें कहीं कहीं तथ्यों की यथार्थता खत्म हो जाती है। अगर हम सामान्यकरण तथ्य को एक जगह देखें तो उसके अंदर जो यथार्थता है वो ख़त्म हो जाती है। ऐसे में जो है आलोचकों का कहना लेकिन गलत भी नहीं है, क्योंकि कई इतिहासकार सामान्यकरण के दावे को इस तरीके से रखते हैं कि वो बिल्कुल मान लेते हैं कि वो स्पष्ट हो चुका है, यानी कि वो सिद्ध हो चुका है, जबकि सामान्यकरण में जो है स्पष्ट सत्यता, प्रयोगात्मक और वैधता का होना अत्यंत जरूरी है। कई बार ऐसा होता है जब सामान्यकरण के जरिए मान लिया जाता है कि वह स्पष्ट हो चुका है, सिद्ध हो चुका है, लेकिन उसके बाद भी उसमें कमियां निकल जाती हैं। तो इसलिए इस चीज़ की ये इसकी आलोचना का एक प्रमुख कारण है, एक पॉइंट है। ठीक है, तो सामान्यकरण की भूमिका क्या है, यहाँ पे कुछ और पॉइंट बताए गए हैं, बस ज़्यादा नहीं बचाया, थोड़ा सा बचा है, बस यही भूमिका ही है। ठीक है, तो यहाँ देखिएगा इस भूमिका क्या है, इसमें कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट है। यहाँ पे सामान्यकरण के कुछ और फायदे भी हैं, जैसे कि ये इतिहासकार को इतिहासकार की दृष्टि है उसको व्यापक बनाते हैं, उसके समझने की क्षमता को बढ़ाते हैं, वो और अच्छे तरीके से अध्ययन कर पाते हैं अगर सामान्यकरण उनके साथ है, अगर वो सामान्यकरण कर रहे हैं तो। ठीक है, वह उन्हें प्रयुक्त तिथियों का विश्लेषण देते हैं, यानी कि जो तिथियां हैं उनको देते हैं, उनकी व्याख्या करते हैं, उनका स्पष्टीकरण देने में मदद करते हैं। ठीक, कौन? इतिहासकार। सामान्यकरण इतिहासकार को नए तथ्य और स्रोतों को खोजने के लिए प्रेरित करते हैं। अक्सर यहाँ देखा जाए तो तथ्य और स्रोत को जो है नए सामान्यकरण की मदद से ही समझा जा सकता है, लेकिन अक्सर यह प्रक्रिया उल्टी होती है। सामान्य तौर पर जो है नए सामान्यकरण की वजह से ही नई सामग्री की तलाश की राह बन जाती है। यहाँ पे कहने का मतलब यह है कि नए जो सामान्यकरण है उसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा पॉइंट हमें मिल जाते हैं, काफ़ी सामग्री मिल जाती है। ठीक है, और उस चीज़ों को समझने के लिए, सोचने के लिए, विस्तार से अध्ययन करने के लिए। सामान्यकरण इतिहासकार को पुराने और जाने पहचाने तथ्यों के संबंध के बीच के संबंध में कायम करने में मदद करता है। एक पुराने तथ्य या फिर कोई जाने पहचाना या फिर मतलब जाने पहचाने से मतलब है जिस चीज़ के बारे में हमें नॉलेज है, ठीक है, और पुराने तथ्य से आपको पता ही है कौन से पुराने तथ्य की यहाँ बात की जा रही है, उन दोनों को समझने में, उन दोनों के बीच के संबंध को समझने में मदद करता है।
सामान्यीकरण किसी इतिहासकार को किसी भी इतिहासकार को यह क्षमता प्रदान करता है कि वह लगातार यह जांच कर सके कि वह कर क्या रहा है, कि वह कहीं अपने हित में ही तो सब कुछ बात नहीं रख रहा है, ठीक है, वो असल मायने में सच होनी चाहिए। ये भी काम सामान्यीकरण करता है। दरअसल जब हम जब दू, जब दूसरे लोग जो हैं किसी विशेष अध्ययन किसी विशेष के चीज़ के ऊपर अध्ययन करें या फिर मुद्दे के ऊपर सामान्यीकरण कर रहे होते हैं, तो तब जो है इतिहास को दोबारा उन पर स्रोत करते हुए पहले के सामान्यीकरण के मौजूदा तथ्यों के साथ कुछ आगे काम कर सकते हैं। यानी कि पहले का कुछ तथ्य मौजूद है वहाँ पे कहीं ना कहीं, तो ही उसके ऊपर काम किया जा सकता है। उसके बिना सामान्यीकरण असंभव है, सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता उसके बिना, ठीक है। सामान्यीकरण के बिना मतलब ये सब नहीं किया जा सकता। निष्कर्ष में बात करें हम, और हाँ आप भी हर क्वेश्चन के नीचे निष्कर्ष जरूर लिखा कीजिए, उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। तो देखिए निष्कर्ष में आप वो लिखिए जो आपको समझ में आता है, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे दो लाइन मेंशन की हुई है। और हाँ गाइस एक चीज़ और कहना चाहूँगा, अगर आप यहाँ तक पूरी वीडियो देख चुके हैं तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, ठीक है, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच सके। बाकी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ प्रोवाइड करवा दी जाती हैं हमारे चैनल पर। और गाइस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। और ये जो नोट्स हैं ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, हो सकता है काफ़ी टाइम बाद मिले लेकिन मिल जाएगा। आप एक बार डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा अगर आपको ये पी डी एफ या फिर ये फॉर्मेट चाहिए लिखा हुआ तो, ठीक है। सामान्यीकरण क्या करता है, देखिए सामान्यीकरण जो है हमारा मार्गदर्शन करता है, यह हमें एक तरीके से रास्ता दिखाता है कि असल मायने में हमें करना क्या है, इतिहासकार को करना क्या होता है, ठीक है। और हमें जो है तथ्यों पर संदेह करने की क्षमता प्रदान करता है, क्योंकि कई बार तथ्य हम देखते हैं वो गलती भी हो सकता है, अगर हम संदेह ना करें उसके ऊपर तो वो ऐसा हो सकता है हम गलत इतिहास भी पढ़ रहे हैं उसके लिए, ठीक है। इसलिए उसके ऊपर संदेह करने की क्षमता भी प्रदान करता है। वो जो है पुराने तथ्यों को जो है नई तरीके से संभवित प्रस्तुत समझ करने के लिए या प्रस्तुत करने के लिए प्रस्तुत कर सकता है हमारे सामने उस चीज़ को नए तरीके से, ठीक है। सामान्यीकरण जो है इतिहास के विद्यार्थी को जो है उनका विषय परिभाषित करने में मदद करता है, उनको समझने में मदद करता है, भले ही वह कोई लेख या फिर कोई कार्य हो या फिर स्रोत पर लिख रहे हो या कोई पुस्तक, ठीक है। इन सब चीज़ों को समझने में, सोचने में, इन सब में उनकी मदद करता है परिभाषित करने में। वह उसे किसी किताब या फिर प्राथमिक स्रोत के नोट्स बनाने की क्षमता भी प्रदान करता है। ये सब चीज़ सामान्यीकरण के जरिए ही हो सकती हैं। तो गाइस ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा सब चीज़ का, बाकी नेक्स्ट वीडियो का भी और बाकी सब चीज़ का भी, तो आप ज़रूर यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए, ठीक है। और कुछ और प्रॉब्लम हो तो आप बता सकते हैं, जो कमेंट बॉक्स ओपन है। तो गाइस इतना ही था बस इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, समझ में आया होगा। तो गाइस वीडियो शेयर कर दीजिएगा और चैनल को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा। गाइस इतना ही था बस, बाकी मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में। Thank you guys.